हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल GKगढ़ में। आज हम सन 2022 में जो कुछ योजनाएं शुरू हुई हैं राज्यों से रिलेटेड, उनको हम करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, किस राज्य के अन्नामलाई टाइगर रिजर्व ने हाथी दत्तक ग्रहण योजना का अनावरण किया है? तो ये किया है तमिलनाडु ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री देव दर्शन यात्रा योजना का अनावरण किया है? ये किया है गोवा के मुख्यमंत्री ने। और गोवा के मुख्यमंत्री कौन है? प्रमोद सावंत। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना में राजस्थान का कौन सा जिला शीर्ष पर रहा है? तो ये रहा है झुंझुनू। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की लक्ष्मी भंडार योजना को स्कॉच पुरस्कार दिया गया है? तो लक्ष्मी भंडार जो योजना है ये है आपके पश्चिम बंगाल की। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना की शुरुआत की है? तो ये मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार जो योजना है ये शुरू की है ओडिशा के मुख्यमंत्री ने। और ओडिशा के मुख्यमंत्री कौन हैं? नवीन पटनायक। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में 600 मेगावाट कामेंग जल विद्युत परियोजना समर्पित किया है? देखिए, कामेंग जो जल विद्युत परियोजना है ये अरुणाचल प्रदेश में है। Next question, all India football federation ने किस राज्य में फुटबॉल विकास योजना शुरू की है? तो फुटबॉल विकास योजना अरुणाचल प्रदेश में शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतलुज जल विद्युत निगम ने किस राज्य में 75 मेगावाट की सौर ऊर्जा परियोजनाओं को चालू करने की घोषणा की है? तो ये की है उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की दुआरे राशन योजना को हाई कोर्ट ने अवैध घोषित किया है? यह है पश्चिम बंगाल की योजना दुआरे राशन, और ये कई एग्जाम में अभी पूछी भी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में एक मुश्त संपत्ति कर माफी योजना समृद्धि का शुभारंभ किया गया है? तो ये जो कर माफी योजना है समृद्धि, ये दिल्ली में इसकी शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने हिमकैड नाम की एक नई योजना शुरू की है? हिमकैड जो योजना है वो हिमाचल प्रदेश में शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए अनुकूल पर्यटन परियोजना शुरू की है? महिलाओं के लिए अनुकूल पर्यटन परियोजना जो शुरू की है वो है केरल, केरल राज्य ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागालैंड के मुख्यमंत्री ने किस योजना का शुभारंभ किया है? जो नागालैंड के मुख्यमंत्री ने एक योजना शुरू की है सार्वभौमिक स्वास्थ्य बीमा योजना, सार्वभौमिक स्वास्थ्य बीमा योजना।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्वोत्तर क्षेत्र के विकास के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस योजना को मंजूरी दी? तो इसका नाम है P M D E V I N E, P M DevINE, prime minister's development initiative for north east. तो देखिए ऐसी योजनाओं की आपसे फुल फॉर्म पूछ ली जाती है जो कि तुमको याद रखना है, और ये कहाँ पर हुई है? नॉर्थ ईस्ट में, पूर्वोत्तर राज्यों में। प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के तहत किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार 2021 दिया गया है? तो देखिए शहरी योजना का जो सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार मिला है यह है उत्तर प्रदेश को मिला है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहाँ पर 3400 करोड़ रुपए से अधिक की परियोजना की शुरुआत की है? यह है उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और कौन सा देश सप्तकोसी उच्च बांध परियोजना को आगे बढ़ाने के लिए सहमत हुए हैं? भारत और नेपाल। कौन सी परियोजना है? सप्तकोसी उच्च बांध परियोजना, भारत और नेपाल के बीच है ये परियोजना। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व बैंक ने किस राज्य की एस ए एल टी परियोजना के लिए 250 मिलियन डॉलर ऋण दिया है? तो विश्व बैंक ने दिया है ये आंध्र प्रदेश को साल्ट परियोजना के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकार ने आपात ऋण गारंटी योजना को 400 करोड़ से बढ़ाकर कितने करोड़ कर दिया है? सरकार ने आपात ऋण गारंटी योजना को 400 करोड़ से बढ़ाकर 1500 करोड़ कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीएम उद्योग खिलाड़ी उन्नयन योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? सीएम उद्योग खिलाड़ी उन्नयन योजना शुरू की गई है उत्तराखंड राज्य के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अडानी ग्रीन ने किस राज्य में 325 मेगावाट की पवन ऊर्जा परियोजना शुरू की है? ये मध्य प्रदेश ने। अडानी ग्रीन ने मध्य प्रदेश में 325 मेगावाट की पवन ऊर्जा परियोजना शुरू की है। किस देश के प्रधानमंत्री ने मुजीब छात्रवृत्ति योजना का ऐलान किया है? तो ये बांग्लादेश के। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में मुख्यमंत्री नाश्ता योजना का शुभारंभ हुआ है? तो ये जो नाश्ता योजना जो चली है यह है आपके तमिलनाडु में, और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन। मुख्यमंत्री नाश्ता योजना, और ये अभी कई एग्जाम्स में पूछी गई है लगातार, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने कॉलेज स्टूडेंट्स को एक हज़ार रुपये सहायता देने की पुधुमई पेन योजना लॉन्च की है? तो ये जो पुधुमई पेन योजना है ये भी आपके तमिलनाडु में लॉन्च हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने किस राज्य के लिए नई तटीय क्षेत्र प्रबंधन योजना को मंजूरी दी है? तो ये दी है कर्नाटक को। कौन सा राज्य अपनी स्वयं की स्वास्थ्य बीमा योजना chief ministers comprehensive health insurance schemes शुरू किया है? किस राज्य ने शुरू किया है इस योजना को? नागालैंड ने स्वयं की स्वास्थ्य योजना है, स्वास्थ्य बीमा योजना है ये नागालैंड राज्य ने शुरू की है, C M C H I S. कौन सी राज्य सरकार मातृभूमि योजना पोर्टल लॉन्च करेगी? तो मातृभूमि जो योजना है ये लॉन्च की है आपके उत्तर प्रदेश राज्य ने, ठीक है। कौन सी राज्य सरकार मुख्यमंत्री गौवंश मोबाइल चिकित्सा योजना शुरू कर रही है? तो इसे कर रही है छत्तीसगढ़ की सरकार, ठीक है, छत्तीसगढ़ की सरकार इसे शुरू कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल संरक्षण और संचयन में अमृत सरोवर योजना के तहत कौन सा राज्य पहले स्थान पर है? तो देखिए जो अमृत जो अमृत सरोवर योजना है ये उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक है, नंबर वन पर। इस योजना के तहत उत्तर प्रदेश में कुल आठ हज़ार चार सौ बासठ जो तालाब और झीलें उनका निर्माण हो चुका है। और आपसे पूछ लिया जाए सबसे पहला अमृत सरोवर कहाँ पर खुदा था भारत में, मतलब कहाँ बना था? ये बना था रामपुर में, वो उत्तर प्रदेश में ही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और कौन सा देश सप्तकोसी उच्च बांध परियोजना को आगे बढ़ाने के लिए सहमत हुए हैं? ये क्वेश्चन दोबारा आ चुका है, ये भारत और नेपाल। महिला फुटबॉल का विस्तार करने के लिए किसने अंडर सेवनटीन महिला लीग शुरू करने की अपनी योजना की घोषणा की है? तो ये इसकी घोषणा की है कल्याण चौबे, जो कि भारतीय फुटबॉल महासंघ के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंचाई एवं पेयजल जलापूर्ति के लिए जलदा माइनर लिफ्ट परियोजना के लिए राजस्थान सरकार ने कितने करोड़ रुपए की स्वीकृति दी है? कौन सी योजना है ये? जलदा माइनर लिफ्ट योजना, तो इसके लिए बावन पॉइंट तीस करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, नारी को नमन, नारी को नमन योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? ये की गई है हिमाचल प्रदेश के द्वारा, नारी को नमन। ये हाल ही में कई एग्जाम्स में पूछा गया है इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना का लाभ किस नागरिक को मिलेगा? तो ये मिलेगा वरिष्ठ नागरिक को।
जो वरिष्ठ नागरिक होते हैं उन्हें ये मिलेगा लाभ इसका। मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? तो जो बाल आशीर्वाद योजना है मुख्यमंत्री, ये की है आपके मध्य प्रदेश में। ठीक है। मोक्ष धाम योजना किस राज्य में शुरू की गई है? हिमाचल प्रदेश में। एचपीसीएल ने गोबर से संपीड़ित अपनी पहली बायोगैस परियोजना को कहाँ शुरू किया है? सांचौर, राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज़ादी की पिछहत्तरवीं वर्षगांठ पर इंडिया की उड़ान परियोजना शुरू की है। इंडिया की उड़ान इंपोर्टेंट योजना है, इंडिया की उड़ान, ये गूगल ने शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अम्मा और वात्सल्य योजना का शुभारंभ किया है? अम्मा और वात्सल्य योजना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हाल ही में कई एग्जाम्स में इसे पूछा गया है। ये सिक्किम ने शुरू की है अम्मा और वात्सल्य योजना। ये आपके सीजीएल, सीपीओ और एसएससी के कई एग्जाम्स हुए हैं, सभी में इन योजनाओं को पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने बुनकरों के लिए नेथन्ना बीमा योजना शुरू की है? नेथन्ना बीमा योजना जो है तेलंगाना राज्य द्वारा शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना का शुभारंभ किया? किस राज्य ने स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना का शुभारंभ किया? ये क्या है? कर्नाटक ने। ठीक है, आप बताइए राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है भारत में? तो ये मनाया जाता है 12 जनवरी। और आपसे पूछ लिया जाए अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, ये होता है 12 अगस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने chief minister equal education relief assistance and grant Chirag योजना शुरू की है? तो चिराग जो योजना है ये हरियाणा सरकार के द्वारा शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने आंगनवाड़ी बच्चों के लिए अंडा और दूध योजना शुरू की है? देखिए अंडा और दूध योजना ये भी अभी कई एग्जाम्स में पूछा गया है, ये केरल ने शुरू की है अंडा और दूध योजना। किस राज्य में ग्राम रक्षा गार्ड योजना 2022 लागू हुई है? तो ग्राम रक्षा गार्ड योजना जम्मू कश्मीर में लागू हुई है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। किस राज्य सरकार ने पंचामृत योजना शुरू की है? पंचामृत योजना शुरू की गई है आपके उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, योगी जी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना शुरू की है? मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना ये राजस्थान के द्वारा शुरू की गई है, राजस्थान राज्य के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना शुरू की है? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट योजना है और ये असम की योजना है। विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स किसकी है? असम की। असम के मुख्यमंत्री कौन है? हिमंत बिस्वा शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी को किस वर्ष तक जारी रखने की मंजूरी दी है? ये है आपके सन 2024 तक। गाय गोद लेने के लिए पुण्यकोटि दत्तू योजना को शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो ये जो पुण्यकोटि दत्तू योजना को शुरू करने वाला पहला राज्य है कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने मुख्यमंत्री सूक्ष्म वित्त योजना को किस राज्य में शुरू किया है? ये की गई है आपके नागालैंड में लागू। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकार ने किस राज्य की आर्थिक स्थिति सुधार के लिए परवाज योजना शुरू की है? देखिए परवाज योजना जो शुरू की गई है आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए जम्मू कश्मीर में शुरू की गई है। ठीक है, परवाज योजना जम्मू कश्मीर इंपॉर्टेंट है, नई योजना है तो आपको याद रखना है। और नेक्स्ट है, प्रसाद योजना किस मंत्रालय ने शुरू की है? तो जो प्रसाद योजना है ये पर्यटन मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई थी और ये सन 2014 में शायद शुरू की गई थी। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट योजनाएं थी जो आपको याद करना जरूरी है। देखिए यहाँ से एक क्वेश्चन आपको 100% आपके पेपर में मिलेगा, तो आपको इन्हें अच्छे से पढ़ना है और याद करना है। यहाँ से आपके कम से कम 2 नंबर आपके पक्के होंगे 100%।